नमस्कार दोस्तो मैं साव सिंगा तुस्वाथ करता हूँ अपनों का दोस्तो प्रिवियस वीडियो में हमने देखा कि 8085 माइक्रो प्रेस्टर से मैंक्सिमम कितनी मैमोरी को हम एड्रेस कर सकते हैं और आएे इस वीडियो में हम पिन डिस्क्रिप्शन के बारे में पढ़ते है तो इस वीडियो में हम सबसे पहले first or second pin के बारे में पढ़ेंगे तो पहले हम ये दो pin को देखते हैं X1 और X2 जो दो pin है ये pin कहलाती है इनसे हमें क्या देना होता है clock frequency मतलब जिस frequency पर हमारा microprocessor काम करता है उस frequency को यहां से हमें microprocessor तक पहुचाना पढ़ता है तो यहां पे एक oscillator connect करते हैं लेकिन oscillator connect करते समय ध्यान देना होता है हमें कि microprocessor internally जिस frequency पर काम कर रहा है उस frequency से double frequency का oscillator देना होता है और इसमें internal एक circuitry होती है एक circuitry के assembly toggle flip-flop लगा रहता है T flip-flop जो कि इस oscillator से generate होने वाली frequency को half कर देता है normally 8085 microprocessor 3 megahertz पर काम करता है तो हमें 6 megahertz frequency का एक crystal oscillator एक कोई भी oscillator कोई भी oscillator यहां पर connect करना होता है और 6 megahertz की frequency का जब हम यह oscillator connect करेंगे तो frequency को डिवाइड बाइ half करके 3 megahertz पहुचाता है question यही है कि frequency half क्यों की जाती है this is the basic question कि हम जो भी frequency का signal यहां से दे रहे हैं तो half frequency ही क्यों हमें चाहिए है तो समझेगा जो 8085 microprocessor है उस 8085 microprocessor में अंदर यह जो trap, interrupt, RST यह सारे के सारे interrupts जो हैं यहां पर आप देखोगे triggering की आवशक्ता होगी और इस मैंसे कुछ को positive triggering देना होता है मतलब internal इसकी circuitry में कई जगे ऐसा होगा कि positive triggering की आवशक्ता होगी और कई जगे ऐसा होगा negative triggering की आवशक्ता होगी तो जो कोई oscillator जो signal generate करता है जरूरी नहीं है कि उसका duty cycle 50% हो 50% duty cycle का मतलब समझेगा जैसे कोई oscillator ने जो भी frequency 6 MHz की frequency generate तो कर दी लेकिन उसका जो duty cycle है वो 50% नहीं है मतलब ऐसा है कि high level उसका कम है low level जादा है फिर high level कम low level जादा मतलब जो duration है वो high और low level का different duration है that means 50% duty cycle नहीं है माल लेते हैं 40% या 30% duty cycle है अब अगर ऐसा signal हम directly इस microprocessor को दे देंगे तो कहीं हमें positive age triggering देना है कहीं हमें negative age triggering देना है तो जो triggering देंगे positive और negative अलग अलग triggering तो उनमें time duration में difference आजाएगा कि एक triggering जल्दी मिल जाएगी और ये triggering में delay होगा देखे ये time जादा है ये time कम है तो ये triggering जल्दी मिल जाएगी और ये triggering क्या हो जाएगी late मिलेगी तो उससे internal circuitry में synchronization जो है वो नहीं हो पाएगा तो हमें synchronization अगर करना है तो that means ऐसा signal पहुँचना चाहिए जिसका duty cycle क्या हो हमारा 50% हो तो अब सोचिएगा अगर इसी clock pulse को यही एक clock यह clock है हम यही clock इसी clock को हम क्या दे देते हैं एक toggle flip-flop को दे देते हैं जिसमें की t की value 1 है और फिर हम output निकालने की कोशिश करते हैं देखिएगा toggle flip-flop को दे दिया माल लेते हैं कि यह positive age triggered है इस flip-flop को हमने दे दिया और इसकी frequency हमने assume कर ली 6 MHz है जो भी होगी वो half हो जाएगी तो आप देखिए क्यों जरा कैसा मिलेगा क्यों यहाँ पे assume कर लेते हैं low है जैसे ही triggering मिली तो high हो जाएगा और उसके बाद high ही रहेगा जब तक की दुबारा triggering ना मिले और फिर high हो जाएगा और फिर again अब आप देखिए कि जो भी इसकी frequency थी उससे आधी frequency हो गई आधी frequency कैसे हो गई आप देखिएगा जरा time period double हो गया होगा यह जो इसका time period 30 और यहाँ तक again फिर 30 और इसका time period कितना हो गया है यह हो गया है जो की इसका time period, इसको हम T dash माल लेते हैं, जो की इसके twice T के बराबर है, तो अगर time period दुगना हो गया, तो frequency जो होगी F dash, वो क्या हो जाएगी, वो frequency हमारी F dash by 2 हो जाएगी, sorry, F by 2 हो जाएगी, तो यहां से देखिए, कि time period जब दुगना हो गया हमारा output का, तो frequency क्या हो गई, हाफ हो गई, यहनि कि toggle flip-flop ने क्या क्या frequency तो हाफ कर ही दी, साथ साथ एक important चीज़ देखिए, कि जितने time तक high level मिल रहा है, उतने ही time तक अब low level मिल रहा है, that means, कि यहां पे, जो duty cycle है, वो 50% हो गया, तो ध्यान रखिएगा, कि जो हम बोलते हैं, कि 8085 microprocessor को internally इसको run करने के लिए, जो भी frequency चाहिए है, उससे double frequency का oscillator लगाते हैं, क्योंकि इसमें internally एक toggle flip-flop लगा रहता है, जो half कर देता है frequency, वो इसलिए लगा रहता है, कि अगर गलती से जो oscillator है, वो oscillator अगर 50% duty cycle का signal generate नहीं कर रहा है, तो यह toggle flip-flop जो इसमें internally connected है, वो क्या करेगा, 50% duty cycle हमें दे देगा, duty cycle कितना दे देगा, 50%, 50% duty cycle का मतलब है, जितना positive cycle मिलेगा, उतने ही duration का हमें negative cycle मिलेगा, लेकिन इसमें साथ-साथ frequency क्या हो जाती है, आधी हो जाती है, क्योंकि toggle flip-flop है, तो इसलिए जो भी internal frequency हमें चाहिए है, उससे double frequency का oscillator अगर आप लगाओगे, तो toggle flip-flop frequency को तो आधा कर ही देगा, साथ-साथ duty cycle भी 50% कर देगा, जिस ना रहे, easily synchronization हो जाए, तो ये एक बहुत अच्छा question था, जिसमें साथ-साथ हमने इन दो pin का description भी समझ लिया, आगे आने वाले वीडियो में बाकी remaining pins का भी हम description समझेंगे, और हमारे वीडियो अगर आपको पसंद आ रहे हैं, तो इनको like जरूर कीजिए, क्योंकि आपके like ह जो हमें motivate करते हैं, ज्यादा है ज्यादा वीडियो बनाने के लिए, अगर आपको लगता है हमारे वीडियो इस नॉलेजिबिल हैं, तो इनको बाकी लोग के साथ share कीजिए, से बाकी लोग भी से फाइदा होटा सेकें, कभी random वीडियो मत देखें, क्योंकि हर वीडियो में लॉजिक रहते हैं, और वीडियो देखने के लिए, सब्जेक वाइद वीडियो की प्लेस की लिंक हर वीडियो की नीचे डिस्कूर्फ लें लखी रहती है, टॉपिक वाइद वीडियो की लिंक अगर आपको चाहिए, तो गेट क्रेकर से यूटूब चैनल पे विजिट की किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकोन प्रस कर दिजिए, इसे आप लोगों तक लेटेस अब्डेट नॉटिफिकेसिंग पॉंट एना, थैंक्यू सो मच, गुड़लाँ